एवरिवन कैसे आपसे बिलोग दूसे सागर साय वेलकम यूटीब चैनल जी कैसे क्लासिज जी कैसे क्लासिज आप लोगों के लिए कंटिनेशली वर्क कर रहा है आपके सेंपल पेपर अपलोड किये जा रहे हैं आपके 10 इंपोर्टेंट पॉर्ड एक्जाम्स आपके अपलोड किये जा रहे हैं तो जड़ी से अपने दोस्तों को शेयर की जिए और सभी बच्चों में कोशन फिला दीजिए ताकि जादे से जादा बच्चे इन कोशन पा बेनेफिट उठा सकें और अच्छे से अच्छे नंबर ला सकें इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने हैं आपका सेंपल पेपर वन जो कि आपका क्लास 10 के मैस के बच्चों के लिए तो जड़ी से चुट जाएगे जिए क्लास के साथ और शेयर कीजिए अपने होते लोग सो पहला कोशन देखते हैं क्या है पहला कोशन आपसे पूछ रहा है आपसे पूछ रहा है लाजेस फेहले और 15 आपसे पहलना पूछता है यहां प्लाज़ेस्ट नंबर निकाली जब हम सेवेंटी और वन तॉन्टीव को डिवायर करते हैं तो क्या देशना तर्फ मेसा करणेठेट तो मैं अपने नमबर में सब्सक्राइब मशनर दो या wojnतेट नमबर में से म्लोड तो आपका 117 बचेगा तो मैं क्या काम करूँगा अब आप या रखेंगे कि अगर आपको largest number निकाल लें तो largest number जो होता है मेरा वो होता है मेरा SCF तो यानि कि मैं SCF निकालूँगा किस-किस का मैं SCF निकालूँगा 65 और 117 का तो वो मेरा आजाएगा 13 तो इसका largest number क्या हो जाएगा मेरा 13 ठीक है बच्छे लोग तो मेरा पहला आंसर 13 आजाएगा इसका और में question क्या पूछा है आपसे और में question आपसे पूछा है इफ पी जा प्राइम number then what is the LCM of P, P square and P cube तो बच्छे लोग ध्यान नख्येगा कि LCM वो number होता है जो तीनों के अंदर सबसे बड़ा वाला number होता है तो इन तीनों में सबसे बड़ा वाला number क्या है P, Q तो इन तीनों का LCM आ जाएगा मेरा P, Q ठीक है ना question number second a number is chosen at random from the number minus three minus two minus one zero one two three what will be the probability that the square of this number is less than or equal to one तो बच्छे लोग जड़ा इन सबकी outcome देखे किती outcome है एक दो तीन चार पांच छे साथ तो टोटल पॉसिबल outcome होगी seven अब मुझे ऐसे number चाहिए जिनकी probability less than or equal to one होगी ठीक है अब इनकी probability देखते है less than or equal to one वाले में जिनका square करने पे तो यानि कि मैं पॉसिबल नंबर सो पॉसिबल बन सकते हैं माइनस टू और फाइव को जिरो लेके आप जानते हैं इस पहले वाले को बोलते है alpha दूसरे वाले को बोलते हैं beta मेरा क्या होता है x plus c ठीक है और में 0 क्या लिनिया माइनस टू पर फाइव आप जानते हो alpha plus beta होता है minus b upon a alpha into beta क्या होता है c upon a ठीक है यह आपने मेरे इनफानाइट नमबर ऑफ्र मेरे इनफानाइट नमबर जिलोर किया है तो यान कि जब जीरो ऑफिवान पॉसिबल तो यानि कि पॉलिनोमिल भी मेरे इनफानाइट आ जाएंगे ठीक है कि नौट नमबर 4 ग्राफिकली दा पेर अफ एक्वेशन 6x-3y-10-0 एंड 2x-y-9-0 प्रेजेंटिंग तो यह बच्चों में आपको दो एक्वेशन दे रखे हैं किसकी लाइन्स की आपको यह बटाना है कि यह दोनों लाइन्स कैसी होंगे पहले में A1 upon A2 निकालताहूं यानी 6 upon 2 तो कित आ जाएगा में 3? यहां से पतर किल गा में A1 upon A2 इक्वेशन ब्सक्राइब परेट यह रहां है निया क्याले कि reverse C 123 подумant प्राइम नंबर होता है अब जैसे कि आपको पता है कि अगर प्राइम नंबर होता है तो उसके कि वह खुद हो और एक वन श्यास नंबर को ज tech अडा आновगे तकि ऐसी तर्म कों से तर्म नंब निकालू रहा है तो निकालनीं का फ़ूमला आप लोगों को आहे थी बहुत अराम से पता होगा थर्की टर्म का फोर्मला होता है सब्सक्राइब करेंगे तो यानिकी मेरी माइनस सब्सक्राइब कर पाएंगे चली आगे चलता है सब्सक्राइब है अब आपको पठा है इक से निकालना है तो थक है अब आपको नुमबर देखेंगे है कि तो यह सब्सक्राइब कर जानते हैं अगर मैं इसे सर्कल के अंदर होता है तो इन कि यहांनि कि यह वी प्लस सी योडी बराबर किसके होगा वनेटी के तो यह जो आपका यह वनेटी से मैनस करके आ जाएगा तो यानि सी योडी किता आजाएगा आपका 55 डिगरी कर पाएंगे ना बच्चे लोग इजी एना कोशन चलिए कोशन नमबर 9 सरकम्फ्रेंस और सरकल अगर दो इकवल हो जाएंगे यह बच्चे लोग जड़ा द्यान से देखेगा अगर मैं बात करता हूं किसकी अगर मैं बात करता हूं इस प्रेंस और स्क्राइब और परिमेटर स्क्राइब होता है मेरा फोर एक तो जरा देखिए तो से टू गट जाएगा तो पाई आर हो जाएगा तो यहां से लेवन अपॉन सेवन अपॉन स्क्राइब करेंगे तो मेरा अंसर करता जाएगा 14a स्क्राइब अगर मैं से एरिया स्क्राइब निकालता हूं तो एरिया स्क्राइब मेरा किता होता है एस याननी कि मैं जिर्फ कर दोंगा इस खाय तो एरिया स्क्राइब उप्ली अच्वार्ड बिलग तो एडिए अगरे चलते खोज़न तेंगे आप से क्या बोलता है तो वॉल्यूम क्या होती है नहीं शेप की आप बोलेगे एक एक सोलिड को एक शेप से दूसरी शेप में चलते हैं तो वॉल्यूम क्या होती है चली आगे चली है नमब 11 देखिए इन दफिगर ऑफ ट्रेंगल एबी सी दफिटी अड़ी आपको X की वैली फैन नौट करने हैं अगर मैं यह फिल सोर्म लगाँ बी पैलल टू एबी तो क्या लगेगी मेरी 2.12 क्या टाना है बचालोग अपको एबैल में के नौट करने है। माइनस सबको सबकी वैलुू पता है सबको सबकी वैल्यू पता है श्मिर्य सबकर वारी और अम हम केंसे dot자 आ जाएगो यह आपका का होको सबस्ट के roughly सलें और स्ब्सक्राइगे ट्रवाइन टो हम्हें में अचारी हृत टुच की सब्सक्राइब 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 वेरी वेरी इजी कोश्चन बचे लोग जरा देखे कर सफेसे रिया जो सिलेंडर का दे रखा है तो पाइड कर दोगे तो मेरी आर अपाउन टू की वैल्यू से एको लाएगे टू से टू कर जाएगा तो आर की वैल्यू मेरी 7 मीटर आ जाएगी ठीक है किसी भी एक में पूट करके मैं ह की वैल्यू निकाल सकता हूं मैंने 2 पाई रही कोई तो से टू सिक्ष्टी फोर में और पूट करके पाई पूट करके एच की वैल्यू सॉल करी तो एच मेरा आगे थ्री वाइच के ता आगे मेरा 6 मीटर अब बच्छे लोग देखो तो तुम्हें के निकालना है अग तुम्हें निकालना है या हईट की डाय मेकर से घजच्च्छ घश्च्छ लेयू घ्काइट कर दाग्यर से में एटेखन नमबे Ebonte Do find the value of P तो अगर distance दे रखा है A और P के बीच में कितना 5 उनिट तो आपको किसकी value निकालनी है P की value निकालनी है जड़ा देखिए A की value यह है B की value यह है और distance दे रखा है A B का कितना 5 उनिट तो distance formula रगा देंगे अंडर रूट X2-X1 whole square plus Y2-Y1 whole square is equal to 5 अंडर रूट में ठीक है तो 9 plus P square is equal to 25 यानि मैंने दोनों साइट squaring तो 25 हो जाएगा तो P square की value 16 हो जाएगी और P की value plus minus 4 हो जाएगी तो यानि P की value आगे में प्लस minus 4 इसका जो और वाला कोशन है आज से क्या पुछा गया है देखे जाना write the coordinates of the point P on the x-axis which is equal distance from the points A and B आपको coordinate निकाल लें point P के x-axis पे अब बच्चे लोग किस point पे निकाल लें x-axis पे तो y के coordinate क्या हो जाएगे 0 वो already given भी है अब वो equidistant है ए और बी से जब वो को distant A और B से तो क्या वह उसका midpoint नहीं होगा तो पी पॉइंट हो जाएगा उसका midpoint पॉइंट हो जाएगे वो क्या होंगे x1 plus x2 upon 2 y के coordinate क्या हो जाएगे y1 plus y2 upon y1 plus y2 upon 2 तो 6-2 यानिके 4 upon 2 यानि 2 तो coordinates क्या जेंगे पॉइंट पी के 2,0 देखने जड़ा तो पॉइंट पी के coordinates क्रते आगे 2,0 नौ कोशन 16 for the following distribution अब following distribution आपको बच्चे लोग given है ठीक है class given frequency given है यह cumulative frequency मैंने आपको extra में given कर रखी है लेकिन आपको paper में नहीं given ठीक है आपको paper में बच्चे लोग नहीं given मिलेगी लेकिन निकालते है कैसे cumulative frequency को alternate में या बोलें तो diagonal में plus खरके जैसे 1 है 3 plus 1 किरता होगे 4 5 plus 4 किरता होगे 9 9 plus 9 किरता होगे 18 7 plus 18 किरता होगे 25 3 plus 25 किरता होगे 28 अब आप एची याद रखेंगे जो cumulative frequency आपकी आएगी वो सारी frequency का सम होगा जो आपकी लार्श क्युमिलेटिव फ्रीक्वेंशी आएगी वो सारी frequency का ज्या होगा सम होगा ठीक है तो आपने भी स्मुमिलेटिव फ्रीक्वेसे से निकाली है अब आपको निकालना के answer में find the sum of the lower limit of the median class and upper limit of the model class सबसे निकाला है आपको सम निकालना है Lower limit of middle Warsaw and upper limit use Solar class मैं किसे की बात करो में myुडियन क्लास की सबसे पहले यह भी इन सम और ne पर गालो मेरी क्यूमलेटिफ फ्रॉकेंशी में किस से पहले आ रही है और मेरी क्लास जो हो जाएगी 40 से 50 तो मीडिन क्लास की लेनी है मुझे कौन से लोवर लिमिट मेरी बताएगे कौन से लोवर लिमिट मेरी थी 40 से 50 तो यानि इसकी लोवर लिमिट होगे 40 तो मेरा आंसर कित्छा जाएगा 90 तो सम अब लोवर लिमिट अब लिमिट अब लिमिट मॉडल क्लास तो मेरा फाइंडल आंसर क्या आगया 90 ठीक है सभी बच्चे कर पाएंगे चरिये नौ स्टार्टिंग विधाक सेक्षिन भी एस स्ट्ड़ी टाइप करूशन हम लोग के स्ट़डी टाइप कर रहे हैं राइट इजी कॉश्चन से आप लोगों के लिए सबसे बनाया गया ठिक ए ऐसी सैंपल फेपर आप लोगों के लिए आती रहेंगे और इसकी जो सब्सक्राइब करें अगर आप क्लास 9 से लेकर क्लास 12 तक के बच्ची हैं और पांच बच्चों को ये चैनल जरू शेयर कीजिए ताकि बच्चों के बैटर से बैटर मांस आपाएं सब्सक्राइब करें तो दिस्टेंस फॉर्मला से आपको बताना है कि कौन से इन में से करेक्ट होंगे ठेक है यह आपको फिगर गिवन है एन-C-I-T का को पोजिशन है ठेक है वाट इस अ पोजिशन ओफ ए एक की पोजिशन बता सकते हैं 3,4 ठीक है दिखाए दे जिया ओड़िए वाट इस अ मिडिल पोजिशन ओफ ए और बी की मिडिल पोजिशन आप कैसे निकालेंगे इसका मिड़ पॉइंट फॉर्मला निका सकते हैं अब देखे बच्चे लोग पांच में से चार पार्ट करने होते हैं तो आप बच्चे लोग शुरू के चारों पार्ट कर देंगे यह जो आपका पांच पार्ट सब्सक्राइब करें इक्वेशन ओफ लाइन सीडी यह थोड़ा पर 11 का इसमें आता है तो मैं आपको ही समझा देता हूं सब्सक्राइब किसके बीच में सीडी की बीच में स्लोप का फॉर्मला होता है यह इकल पॉंट से निकालेंगे तो यानि 1-4 आपॉंट 6-9 इससे निका फॉंट से पूट करके निकाल लेंगे दिम्राइब करेंगे-म कि उस जो've करेंगे ऐहां से मयन है इंटर्सेंट सीओ को ओके यह था उब से लगाज़ इंगे रिस एकार मेल्य पॉटत नहीं करेंगे एमयोव और सीडी पर ल्कलॉय पर नहीं करेंगे तो मेरें चाहिए चाहिए लैंड चाहिए गी एक सिप णसे माइनस वार इंस पाइब भाइब लाइब को प्रेस करा इस पह पॉइंटेश में पश्यूफ द्द कि शुद्र में पर घ्रेच कि घखा घ्र चाहिए लिएुद और घ्रेच की बन रहा है वह सकेल फेक्टर पर बनना नियुक्त किससरेई फेक्टर पर बन रिखें ठीक है ऑपको दे रखा एक अन्गल वी एंगल एंगल दी आपको गेवन है II तो इनके basis पे आपको question given है बचलो पहले तो मैं आपको scale factor बता दूँ वन देशो टूका है तो सारी सैट जोंगी A-B-C-D-वाली वह आपकी चारो सैट डबल हो जाएंगी क्योंकि scale factor 1 रेशो टूका है तो A-B-3 हो जाएगी B-C-देश आपकी 50 cm हो जाएगी C-D-देश आपकी 4.8 हो जाएगी और A-D-देश आपकी 4.2 हो जाएगी ठीक है बच्चे लोग आगे चलते हैं तो एंगल A, एंगल B, एंगल C, एंगल D आपको given है तो आपको पताना है measurement of angle A-देश सेम होगा 105 डिगरी What is the length of A-B- तो इसका scale factor से double हो जाएगा 3 cm What is the sum of the angle of the quadrilateral जो कि आप जानके quadrilateral के angle का sum कितना हो थे 360 को answer आएगा 360 What is the ratio of the side A-B- and A-D- तो पहले तिनका double करो उनका ratio कर दो कौन-कौन से side से बच्चे लो A-B- याने की AB देखी किता 7.5 तो यह हो जाएगा 3 ठीक है कितना हो जाएगा 3 और A-D- जो कितना है ठीक है A-D-A 2.2 तो 4.2 तो यहाँ जाएगा 3 upon 4.2 यहने 30 upon 42 तो यहाने की 5 upon 7 तो देख लो मिरा answer में 5 upon 7 आजाएगा What is the sum of the angles C- and D- तो C-D का देखो कितना होगा 70 और 85 तो यहाँ जाएगा 155 तो मेरा C- और D- को जो सम है वो भी मेरा कितना आजाएगा 155 आजाएगा क्योंकि corresponding angle है तो A-B-C-D किसके equal होंगे आपके A-B-C-D और D- के equal होंगे ठीक है यह मैंने आपको सारा solution दे रखा है आप solution देख सकते हैं अगर आपको समझ नहीं आता है तो आप यहां से solution देख सकते हैं मैंने आपको सारा solution लिखे दिया हुआ है ठीक है चलिए question 19 देखिए case study 3 है यह आपकी height and distances दी गई है एक electrician है उसे repair करना है एक electric fault को जो की एक pole के उपर है और pole के height किती है 5 meter की जो उसे किस point पर पहुचना है उसे top से 1.3 meter की height पर पहुचना है तो यानि ground से किती height बची 3.7 meter ठीक है जहां उसे repair बच करना है जो कि आपको दिखाई दे रहा है point B अपनी screen पर ठीक है दिखाई दे रहा है आपको तो what is the length of BD यह BD वाली length बता नहीं है तो 5 में से कितना माइनस कर जाएंगे 1.3 तो 3.7 मेरा answer आ जाएगा what should be the length of the ladder when inclined at an angle of 60 degree length of ladder कैसे निटा सकते हैं आप यहां से साइन सिस्टी का फॉर्म लगाई है तो परपेंडिकुल अपन हैपट्विस आ जाएगा तो जब इससे solve करेंगे परपेंडिकुल अपन हैपट्विस तो बीसी लेंद के त्यारेंगे मेरी 4.28 मीटर तो length of the ladder के त्यारी मेरी 4.28 मीटर ठीक ही आ गई सब्सक्राइब करेंगे मेरी 4.14 मीटर ठीक है निकाल लेंगे अगर मेरा होरिजॉंटल एंगल 60 डिग्री की जगह 30 डिग्री हो जाता है तो length of the ladder किती हो जाएगी फिर से में यहां पर साइन 60 लगा जैसे मैंने अब यहां पर मैं 30 लगाऊंगा ठीक है कौन से एंगल लगाऊंगा साइन 30 लगाऊंगा तो मेरा किता आजाएगा 3.7 अपॉंट 2 तो 3.7 में मल्टिप्ला हो जागा 2 तो मेरी जो length of the ladder है वो इस बार मेरी 7.4 मीटर के आजाएगी वाट इस अवेल्य ओफ एंगल बी की वैल्यू किती होगी जरह यहां पर दीखिए यह एंगल 90 डिग्री का यह 60 डिग्री का तो 60 प्लस 90 150 बचा किता 30 तो मेरा यालो जो एंगल है भी वो किता आजाएगा मेरा 30 डिग्री आजाएगा बच्छे लोग ठीक है वाट इस अंगल भी तो 30 डिग्री सबसे ज्यादा फ्रिक्वेंसी होती है वाट की अपर लिमित अपर लिमित अपर मॉडल क्लास पहले आप मॉडल क्लास देखो सबसे जादा फ्रिक्वेंसी होती है वह सबसे ज्यादा फ्रिक्वेंसी होती है वह कि इसके अपर लिमित नाट्वाले सारे प्लस कर लो एट और थ्री 11 और 21 तो बिच वाली ता माझेगी यानि कि वन था इटा तो कौन सा बेस्ट मेथड होता है आपका डिरेक्ट मेथड तो बच्चों ये था आपका सैंपल पेपर वन का पार्ट नमबर वन जो कि आपने बहुत बखुबी अच्छी से कवर कर लिया है और जैसे आप वीडियो देखे इसे पूरा करेंगे और वेड करेंगे आपने पार्ट नमबर वन का सैंपल पेपर वन का क्लास 10 मैस के बच्चों के लिए आज ही अपलोड कर देंगे जल से जल इससे पहले आप लोग इस पार्ट को पूरा कर लेंगे प्रीमियर के फोर्म में आपके सामने आएगा आप इ इस पार्ट के लिमिट है वो तूहंटेड व्यूज की है तो जल्ली से जल्ली तूहंटेड व्यूज दीजिए यानि की दो सो बच्चे तो किसे पहुचा दीजिए और जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतना ज़्यादा बच्चों को बैनिफिट होगा और आपका जिग्याथा का बादा सबसे मेनद ज्यादा ओल्दा बैस गुड़ लग है जिग्याथा मिलेंगे आपसे नेक्स पार्ट में तिल देन गुड़ लग और